कई बार हंसते मुस्कुराते चेहरे के पीछे का सच जानकर भी आपको यकीन नहीं होता। साल 1970 के दशक में एक ऐसा ही व्यक्ति था, डीन कोरल, जो कि इतना खूंखार अपराधी था, उसका सच एक बार सामने भी आया तो लोगों को यकीन नहीं हुआ। सत्तर के दशक में डीन कोरल अपनी माँ की फैक्ट्री में, जो कि कैंडी की फैक्ट्री थी, उसमें काम करता था और उसके आसपास जो बच्चे रहते थे उनको फ्री में कैंडी दिया करता था। बच्चे उसे कैंडी मैन कहकर बुलाते थे। आज crime tak पर हम आपको उसी कैंडी मैन की कहानी सुनाने जा रहे हैं जो सत्तर के दशक में इतना खूंखार अपराधी बन गया कि लोग उसके नाम तक से सिहर उठते थे। इस कैंडी मैन का असली नाम है डीन कोरल। डीन कोरल का बचपन बेहद ही भयानक बोल सकते हैं, क्योंकि डीन कोरल के जो माता-पिता हैं उनके बीच में काफ़ी झगड़े होते थे, जिसकी वजह से डीन कोरल कभी खुश नहीं रहता था। आखिरकार ये हुआ कि डीन कोरल के माता-पिता ने तलाक ले लिया। इसके बाद उन्होंने दूसरी शादी की। दूसरी शादी भी ज़्यादा समय तक टिकी नहीं। हालांकि उस दौरान उन्होंने तलाक नहीं लिया। इसके बाद जो डीन कोरल की माँ है उन्होंने दक्षिण की यात्रा करने का फैसला किया। यात्रा के दौरान ही उनकी मुलाकात एक और ट्रैवलर से हुई, जिनके साथ डीन कोरल की माँ ने दूसरी शादी कर ली। कैंडी की फैक्ट्री थी जिसमें डीन कोरल की माँ काम करती थी और वहीं पर डीन कोरल भी काम करने लगा। इसके बाद डीन कोरल वहाँ पे जो लोग काम करते थे उनसे जमकर फ्लर्ट करता। उस फैक्ट्री में अधिकतर लोग वैसे थे जो अपने घर से भाग कर आए थे और उन्हें उस फैक्ट्री में नौकरी मिल गई और अपना वो जीवन यापन करने लगे। और आसपास के जो बच्चे थे वो भी उधर आते थे, क्योंकि वो, वो कैंडी फैक्ट्री थी और जो ये कैंडी मैन के नाम से फेमस था डीन, इसने बच्चों को फ्री में कैंडी बांटनी शुरू की। इसके बाद जो एक फैक्ट्री में भी एक टीनेजर बच्चा था जो वहाँ पे काम करता था और उसे भी डीन फ्री में कैंडी देता और उसे एक बार उसके साथ रेप जैसी घिनौनी वारदात को अंजाम दिया। इस दौरान उसने उसको महंगे तोहफों का लालच दिया। इससे पहले भी वो उस बच्चे के साथ छेड़छाड़ करता था, लेकिन उससे आगे बढ़कर उसने महंगे तोहफों का लालच देते हुए उसके साथ रेप किया। इसके बाद तो जैसे सिलसिला शुरू हो गया। इसके बाद इस कैंडी मैन की फैक्ट्री में ढेरों टीनेज बच्चे जॉब की तलाश में आए, जो अपने घर से भाग कर आए थे, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। इसके बाद इनके साथ कैंडी मैन की दोस्ती और भी प्रगाढ़ होती चली गई, जिसके बाद ये उन्हें अपने झांसे में लेता गया और उनके साथ वारदात को अंजाम देता गया। इसमें इसका साथ देता था एक टीनेज लड़का जो उसका दोस्त बन गया था और ये वो इसका साथ देता लड़कों को फंसाने में। इन्हीं में एक 12 साल का लड़का था डेविड ब्रुक्स।
इसी को महंगे तोहफों का लालच दिया गया था और फिर उसके साथ रेप किया गया था। डेविड ब्रुक्स जो डीन है उसकी हेल्प भी करता था। महंगे तोहफों का लालच देकर ब्रुक्स के साथ वो लगातार रेप तो कर ही रहा था, लेकिन उसने ब्रुक्स को इसके लिए और भी लड़कों को चंगुल में फंसा कर लाने का काम दे रखा था। इसके बाद डीन ने इस हादसे के बाद पहला कत्ल भी किया। ये साल 1970 की ही बात है जब डीन ने हत्या को अंजाम दिया। द टेक्सास मंथली की खबर के अनुसार कोरल ने 1970 के सितंबर में पहला कत्ल किया। तब तक कोरल की मां अपने तीसरे पति को भी तलाक दे चुकी थी और वो कोलोराडो शिफ्ट हो गई थी, लेकिन कोरल ह्यूस्टन में ही रहा और इलेक्ट्रिशियन की जॉब करने लगा। इस दौरान वो जितने भी घरों में रहा वो वहाँ पर सिर्फ एक हफ्ते ही टिकता। वो आए दिन घर बदलता रहता, क्योंकि उसे जो ये वारदात को अंजाम देता वो एक घर में टिक कर अगर देता तो उसकी पोल खुल जाती, इसीलिए वो घर को हमेशा चेंज करता रहता था। ब्रुक्स जिन लड़कों को फंसा कर लाता उनको वहां तक पहुंचाने की कीमत होती थी 200 डॉलर। जो डीन है ब्रुक्स को 200 डॉलर देता और ब्रुक्स लड़कों को फंसा कर डीन तक पहुंचाता, जिसके बाद वो उनके साथ कुकर्म करता और उनकी हत्या भी कर देता था। डीन ने पहली हत्या जो की थी वो एक लड़के जेफरी कैनन की की थी। कुछ महीने बाद वो दो किशोर लड़कों को अगवा करके ले आया और बेड में बांध कर उनके साथ रेप करने लगा। इसी बीच ब्रुक्स वहां आ गया। ब्रुक्स ये सब देखकर घबरा गया, जिसके बाद कोरल ने उससे कहा कि वो एक पोर्नोग्राफी ग्रुप के साथ जुड़ा हुआ है और इसी के लिए वो इस वीडियो को शूट करेगा। बाद में ब्रुक्स ने एक बार फिर से कोरल से इस बात के बारे में पूछी, जिसके बाद ब्रुक्स ने कहा कि वो उन लड़कों को उसने कैलिफोर्निया भेज दिया है, लेकिन ब्रुक्स को यकीन नहीं हुआ। हालांकि बाद में ये खबर सामने आई कि कोरल ने उन लड़कों का भी मर्डर कर दिया है। ये बात ब्रुक्स को भी पता चल गई, जिसके बाद उसने ब्रुक्स को महंगे कार तोहफे में दिया, जिसके बाद ब्रुक्स चुप हो गया। इसके बाद भी ब्रुक्स ने कई लड़कों को फंसाकर ब्रुक्स कोरल तक पहुंचाया, जिसकी कीमत थी वही 200 डॉलर। इसना इसमें कुल मिलाकर देखा जाए तो ब्रुक्स भी बराबर का जिम्मेदार था कोरल के साथ इस वारदात को अंजाम देने में। एक दिन ब्रुक्स ने कोरल के पास एल्मर नाम के लड़के को लेकर पहुंचा। हालांकि कोरल ने उस टाइम डिसाइड किया कि वो एल्मर को मारेगा नहीं, बल्कि उसे भी अपने गैंग का हिस्सा बनाएगा, यानी कि सीरियल किलिंग का आ, उसको भी अपने साथ एज अ serial killer रखेगा और लोगों को टारगेट करने के लिए यूज़ करेगा। इसके अलावा कोरल ने हेनले को वो कहानी भी सुनाई गे पोर्नोग्राफी वाली कि वो एक गे पोर्नोग्राफी से जुड़ा हुआ है, जिसके बाद हेनले ने उसकी बात मान ली और उसके बाद ये लोग नशा देकर 13 से 20 साल के लड़कों को वैन में कैद करके कोरल के पास ले आते। कोरल इनका रेप करके हत्या कर देता। कोरल हत्या के बाद इन लड़कों के माँ बाप को खत लिखता, जिसमें लिखा होता कि मुझे ऑस्टिन में बड़ी नौकरी मिल गई है और मैं ठीक हूँ। इसके चलते पुलिस भी इन लापता लड़कों के माँ बाप की हेल्प नहीं कर पाते थे। बता दें कि तीन साल में कोरल ने करीब तीन हत्याएं और 28 रेप की वारदातों को अंजाम दिया।
एक दिन और आठ, ये आठ अगस्त 1973 को हेनले एक लड़के टिम कार्ले और लड़की रोहेंडा विलियम्स को साथ में लेकर कोरल के घर आया। हेनले के मुताबिक वो उन लोगों को अपने घर पर, कोरल के घर पर इसलिए ले, लेकर गया था ताकि वो उनके साथ पार्टी कर सके। लेकिन जब ये सारे नशे में चूर हो गए तो इसके बाद कोरल ने सबको बांध दिया। इसके अलावा उसने हेनले को भी रस्सी से बांध रखा था और उन पर बंदूक, कोरल ने उन पर बंदूक तान दी। उसने कहा कि तुम मेरे घर पर लड़की लेकर क्यों आए हो, अब मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। लेकिन मौका देखकर हेनले ने कोरल के हाथ से बंदूक छीन ली और उस पर ताबड़तोड़ छह राउंड फायरिंग कर दी, जिसके बाद मौके पर ही हेनले की मौत हो गई। इसके बाद वो सीधा पुलिस के पास पहुंचा और अपना जुर्म कबूल करते हुए बताया कि हेनले ने आज तक 28 लोगों के साथ रेप और तीन लोगों की हत्या की है। ये बात सुनकर पुलिस वालों के भी होश उड़ गए। उन्हें हेनले की बातों पर यकीन नहीं हो रहा था, क्योंकि कई बार उन्होंने जो कोरल है उनको देखा था, वो बड़ा ही मासूम सा लड़का लगता था। उसे देखकर किसी को भी यकीन नहीं होगा कि वो इतना खूंखार serial killer भी हो सकता है। ऐसे में आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर हेनले और ब्रुक्स के साथ क्या हुआ, तो हम आपको बता दें कि हेनले और ब्रुक्स दोनों ही जेल की सलाखों के पीछे कैद थे। जानकारी के मुताबिक साल 2025 में हेनले को पैरोल मिल सकती है, लेकिन कोविड के दौरान जो ब्रुक्स है उसकी मौत हो चुकी है। हेनले की जो एज है इस दौरान वो 69 इयर्स का हो चुका है और जेल की सलाखों के पीछे कैद है और अपना केस भी लड़ रहा है। तो वहीं हेनले और ब्रुक्स की जो है, ब्रुक्स की तो मौत हो चुकी है, हेनले जो कि जेल की सलाखों के पीछे कैद है, उसी ने कोरल की जो सच्चाई है पूरी दुनिया के सामने पुलिस के जरिए रखी थी, जिसके बाद आ, ये कोरल की मौत के बाद ये जो serial killer का खौफ था वो समाप्त हो गया और टेक्सास में लोगों ने चैन की सांस ली। लेकिन साल 2025 में जब ये पैरोल पर हेनले बाहर आएगा, क्या उसके बाद भी वो जिस तरीके की गतिविधियों में वो शामिल रहा कोरल के साथ, क्या वो एक बार फिर से वही काम शुरू करेगा? ये देखना बेहद ही खतरनाक हो सकता है कि वो अगर बाहर आया तो क्या करेगा। इस पर पुलिस उस पर लगातार नज़र रख रही है। आपको ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।